अबरार हुसैन मंडी बहाउद्दीन से लिखते हैं, लिटरेचर अदब डिटीरियरेट कर रहा है, गिर रहा है, उसकी वो साख नहीं रही। कोई बड़ा काम नहीं हुआ पिछले दिनों में अदब में। अबरार साहब, मुझे ये नहीं पता कि अदब से आपकी क्या मुराद है। अदब से आपकी उर्दू अदब है मुराद सिर्फ? अगर उर्दू अदब है तो मैंने कुछ ज़्यादा नहीं पढ़ा, इसलिए मैं मैंने जब मैट्रिक किया था तो इजी उर्दू थी, और जब एफए भी किया था तब भी इजी उर्दू थी। तो उर्दू अदब पढ़े ना आप आप कई किताबें हैं जो कहते हैं कि पढ़नी चाहिए। हर अखबार में संडे को, इतवार वाले दिन रिव्यू, तबसरा निकलता है, किताबें जो छपी गई हैं वो तबसरे पढ़े। जो आपको तबसरा अच्छा लगे तो वो किताब पढ़े, उर्दू की हो या अंग्रेज़ी की हो। फिर ये फैसला करें कि वाकई हमारा अदब गिर रहा है। अदब क्या करें, बच्चे जो हैं वो मोबाइल पे लगे होते हैं या टेलीविज़न पे लगे होते हैं, उससे हटता ही नहीं है। ये किताब पढ़ने का शौक़ हमें कम हो गया है। तो आप कोशिश करें, ढूंढें कौन सी अच्छी किताब है। फिर आपने ये कहा है कि हमारे यहाँ अदब गिर गया है। अच्छा बेटा, ये फरमाएं कि आप ज़्यादा खुश होते अगर आप यूक्रेन में पैदा होते, गाज़ा में होते, यमन में होते, सीरिया में होते, इराक में होते। तो जो है उसका शुक्र अदा करना सीखो ना। ये ना कहो कि ये गिर गया है, ये गिर गया है। जो गिर गया है, जो चीज़ आप समझते हैं गिर, उसकी निशानदेही करो ताकि हम बेहतरी की तरफ बढ़ सकें। काफ़ी हो गया कि और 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 कमा। ऑल राइट जी। मुमताज़ अहमद इकबाल ऑस्ट्रेलिया से लिखते हैं। भाई ऑस्ट्रेलिया में आप कैंगरू देखें या गैम्बॉट देखें, मज़े करें या क्रिकेट देखें। वो कहते हैं कि कहानी में और हकीकत में क्या फ़र्क होता है। अच्छा, क्या कहानियाँ भी जन्म लेती हैं हकीकत से, और क्या ज़िंदगी में ऐसी कहानियाँ नहीं हैं जिससे हम इंस्पायर हों? अच्छा सवाल है जी। जो कहानी है बेहतरीन, वो असल से, तख़य्युल से, इमेजिनेशन से आती है। लेकिन ये भी तय है कि उसमें जो शख्स लिख रहा होता है उसके अपने ज़िंदगी के हालात या जो कुछ उसने पढ़ा होता है वो भी उसमें शामिल हो जाता है। असली कहानियाँ वो ऑटोबायोग्राफी हैं या बायोग्राफी हैं, वो आप पढ़ लें जिसकी बेशुमार लिखी गई हैं, पढ़ लें वो उनकी बात। तारीख़ लिखना और लिखी गई है, बड़ी बड़ी किताबें लिखी गई हैं। मसलन गिबन्स की है the rise and fall of the Roman Empire, Will Durant की है द स्टोरी ऑफ सिविलाइजेशन, दस जिल्दों में है। तारीख़ लिखने के लिए ज़रूरी है कि मुसन्निफ़ उन हालात पे गौर करे जो उस वक्त थे और फिर लिखे। अगर वो मौजूदा हालात के बारे में जो उनके ख़याल बन चुके हैं उस पे तारीख़ लिखेंगे तो वो सही नहीं होगी। इसलिए ये ट्रैवल करना मैं ज़हनी तौर पे उन हालात में जो उस वक्त थे उनके बारे में पढ़ना, उनके बारे में पढ़ना और फिर लिखना, वो ज़रा मुश्किल काम है। क्योंकि आम तौर पे मैं जो तारीख़ पढ़ता हूँ मुझे ऐसा लगता है कि मौजूदा हालात पे वो लिखे कहते किताबें वो लिखी जाती है। मुझे इस्लामी किताबों में जो इस्लाम के बारे में भी लिखी गई हैं या मुसलमानों की तारीख़ के बारे में लिखी गई, मुझे वहम है कि उस पे भी मौजूदा हालात का असर है। हो सकता है ये वहम गलत हो। मसलन मैं आपसे एक अर्ज़ करूं, मैंने तारीख़ में पानीपत की पहली जंग के बारे में पढ़ा है। मैंने कोई किताब नहीं पढ़ी कि पानीपत की पहली जंग इब्राहिम लोदी की नज़र में कैसी थी। हार गया ना वो बाबर से। बाबर दस हज़ार आदमी लेके आया, तोपें भी लेके आया, जो बेशुमार हाथी थे वो अपनी फौज पे चढ़ गए। बट किस मैंने नहीं पढ़ी। मैं अंग्रेजी में कहता हूँ, the first battle of Panipat from the point of view of Ibrahim Lodi. हम आम तौर पे जो जीत गया है उसी की बात करते हैं। क्लासिक्स पढ़े, अंग्रेजी में पढ़े, उर्दू में भी पढ़े। अच्छा, तुराब खान साहब लिखते हैं, मुझे नहीं पता कहाँ से उनका सवाल पढ़ लेते हैं।
अमेरिका ने टिकटॉक बैन कर दिया है और बिल चला गया है, मुसवदा कानून चला गया कांग्रेस को, भारत ने भी कर दिया है। अमेरिका टिकटॉक से घबराया क्यों? भाई मैं तो अमेरिकन नहीं हूँ, मुझे क्या पता है क्या घबराया हुआ है। सी एन एन वॉच करें, वो याद रखिए अमेरिकी चैनल वाज़े तौर पे कहते हैं वो किस तरफ है। सी एन एन डेमोक्रेट्स की तरफ है, एक और चैनल वो रिपब्लिकन्स की तरफ है, तो उसी तरह करते हैं। टिकटॉक इंफॉर्मेशन देता है लोगों के बारे में। ये इंफॉर्मेशन कुछ लोगों का ख्याल अमेरिका में है, ये चीन इस्तेमाल कर सकता है और काम के लिए। और कुछ अमेरिकी लीडर ये समझते हैं ये सिक्योरिटी मामला है, हमारी सिक्योरिटी का मामला है, लिहाजा बैन कर दें। बैन नहीं कई चीज़ें होती, हमने इंडियन फिल्में बैन नहीं कर दी और वो हम देख रहे हैं इंडियन फिल्में नेटफ्लिक्स पे देख रहे हैं कि नहीं। मुझे नहीं पता कि हमने कौन सी फिल्म बाहर दिखाई है। हाल ही में जो फिल्म बनी है मौला जट, दोबारा जो बनी है वो बाहर एक्सपोर्ट हुई है और उसने पैसे कमाए। सो आप फिल्में बैन करने से, अगर आप समझते हैं कि फिल्में बैन करने से हम पे कोई असर, उनका कोई बुरा असर नहीं पड़ेगा, तो कर दें भाई। याद रखिए जो चीज़ बैन होती है उसके लिए तजस्सुस बढ़ जाता है। ये आपका फैसला ही है, जो करते हैं बैन उनका फैसला है कि क्या बैन करना चाहिए क्या नहीं बैन करना चाहिए। सफदर भाई पहले फरमाते हैं आइन यानी कॉन्स्टिट्यूशन में तब्दीली करनी बहुत मुश्किल है। ठीक है, इंग्लिस्तान में नहीं क्योंकि उनकी रिटन कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है, लेकिन कई कवानीन ऐसे हैं जिन्हें आइनी कानून कहा जा सकता है, लेकिन उनको बदला वैसे ही जाता है जैसे आम कानून को बदला जाता है। आगे आप लिखते हैं कि एग्जेक्टिव नेशनल लेवल तक ये इलेक्ट होनी चाहिए और असेंबलियों को भी इनडायरेक्टली इलेक्ट होना चाहिए उसी एग्जेक्टिव में। वाह भाई वाह, बल्ले जावा। भाई हमारे मुल्क में बेसिक डेमोक्रेसी उन्नीस सौ बासठ में इंट्रोड्यूस हुई थी। हम बेसिक डेमोक्रेट इलेक्ट करते थे, वो सदर पाकिस्तान को इलेक्ट करते थे। आप कहते हैं कि हम सेक्रेटरी लेवल तक जो परमानेंट, देखें ना, एक, एक आर्जी होती है हुकूमत जिसे हम पॉलिटिकल गवर्नमेंट कहते हैं, उसका टेन्योर होता है, चली जाती है या जल्दी चली जाती है। एक पक्की हुकूमत होती है ग्रेड एक से लेके एक से बाईस तक, वो सेंटर में भी होती, मरकज़ में भी होती है और प्रोविंसेस में भी होती है। आपका कहना है कि उनको भी हम इलेक्ट करके करें। आप ज़रा तारीख़ पढ़ें ना, ये बताएं सिविल सर्विस का इम्तिहान सबसे पहले किस मुल्क में शुरू हुआ था और कब? फिर मुझे कहें, फिर मुझे आप दोबारा सवाल पूछें कि जो सेक्शन अफसर है, डेप्टी सेक्रेटरी है, एडिशनल सेक्रेटरी है, सेक्रेटरी है, सेक्रेटरी जनरल, उसको हम इलेक्ट करें तो क्या फ़र्क होगा उनमें और सियासी हुकूमत में? तो ये कोई ऐसा आपका दूसरा भाई, दूसरा जो मैं जवाब देना चाहता हूँ कि आपको जो आपके सवाल के अंदर है कि ताकत जो है वो सबसे नीचे लेवल तक जानी चाहिए, यानी यूनियन काउंसिल, ज़िला काउंसिल और डिवीज़न तक। मैं आपसे मुत्तफ़िक हूँ, बिल्कुल मुत्तफ़िक हूँ, लेकिन अगर ये सारी ताकत सूबे वहाँ दे दें तो उनको ख्याल है या वहम है या यकीन है कि उनके पास क्या रहेगा। भाई ताकत ही है ना फंड्स देने, हाँ ये मैं देते ना फंड। यहाँ तक कि हमारे यहाँ ये भी रिवाज है कि जो प्रोविंशियल असम्बली, नेशनल असम्बली का मेंबर इलेक्ट हो, उसको फंड्स दिए जाएं अपने इलाके में इन्वेस्ट करने के लिए। उनका काम है कि ये पैसे वो लगाते हैं लोगों की भलाई के लिए कि पूंछ के जेब में डाल लेते हैं। अगर वो पूंछ या इकट्ठे करके जेब में डाल लें तो इसके लिए इदारे बने हुए हैं जो फिर उनको चेक करते हैं, उसी के लिए नैब बनी है। अब कहा जाता है जी नैब को फारग कर दिया जाए। मेरे एक बड़े बहुत अजीज़ दोस्त हैं, मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, वो फेडरल सेक्रेटरी भी रहे हैं और चीफ सेक्रेटरी सिंध भी रहे हैं। उनका ख्याल है कि नैब एक बड़ा, भाई हमने सुनो सुनो बेटा, हमने constitution prevention of corruption act 1947 से बनाया हुआ, कितनी कन्विक्शन हुई, कितनी सजाएं हुई उसमें।
क्या जिसको थोड़ा सा इक़्तिदार या थोड़ा सा ओहदा मिल जाता है वो फितरतन करप्ट है? ये मुझे नहीं पता है, ये मुझे नहीं पता है। लेकिन कहा जाता है कि उनकी तनख्वाहें कम होती हैं, उनका तनख्वाह में गुजारा नहीं होता। भाई अब हमारे सिविल जजेस से लेके डिस्ट्रिक्ट जजेस से लेके हाई कोर्ट के जजेस, सुप्रीम कोर्ट जजेस, तनख्वाहें बेहतरीन हैं और मराआत भी बेहतरीन है। अगर इसके बावजूद उनके बारे में ये खबर हो कि वो दयानतदारी से काम नहीं करते हैं तो ये कौम की बदकिस्मती है। आज का प्रोग्राम यहीं ख़त्म करते हैं, फिर आएंगे, यही कमीज़ पहनी होगी क्योंकि रिकॉर्ड आज ही कर रहे हैं। इजाज़त चाहता हूँ, अल्लाह हाफ़िज़।